नमस्कार दोस्तों, RG Study Corner में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने Railway Group D के लिए सामान्य विज्ञान से महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ, जो कि सेट नंबर 10 है। इसके 9 नंबर तक के सेट सेट तक सभी वीडियो अपलोड कर दिया हूँ। जिन्होंने नहीं देखा है वो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर 1, सबसे हल्की धातु कौन सी है? इसका उत्तर है लिथियम। लिथियम सबसे हल्की धातु है। प्रश्न नंबर 2, चावल को पॉलिश करने से विटामिन कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? इसका उस उत्तर है थायमिन बी। चावल को पॉलिश करने से विटामिन नष्ट हो जाता है। प्रश्न नंबर 3, प्याज तथा लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होता है? इसका सही उत्तर है पोटेशियम। पोटेशियम के कारण प्याज तथा लहसुन में गंध तत्व होता है। प्रश्न नंबर 4, किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? इसका उत्तर है फेरिक क्लोराइड को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है। प्रश्न नंबर 5, सबसे भारी धातु कौन सी है? इसका उत्तर है ओस्मियम सबसे भारी धातु है। प्रश्न नंबर 6, डी टू ओ का सामान्य नाम क्या है? इसका उत्तर है भारी भारी जल या अणुभार। डी टू जीरो का सामान्य नाम है। प्रश्न नंबर 7, पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक कौन सा तत्व मिलता है? इसका उत्तर है ऑक्सीजन। पृथ्वी पर सर्वाधिक तत्व मिलता है। प्रश्न नंबर 8, प्राकृतिक वर्ण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? इसका उत्तर है डार्विन ने प्रतिपादित किया था। प्रश्न नंबर 9, फोटोक्रोमिक कांच में क्या उपयोग होता है? इसका उत्तर है सिल्वर क्लोराइड। फोटोकॉपी फोटोक्रोमिक कांच में प्रयोग होता है। प्रश्न नंबर 10, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इसका उत्तर है साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है। प्रश्न नंबर 11, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? इसका उत्तर है विटामिन सी गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। प्रश्न नंबर 12, स्याही के धब्बे को किससे मिटाया जा सकता है? इसका उत्तर है ऑक्जेलिक अम्ल से स्याही के धब्बे को मिटाया जा सकता है।
प्रश्न नंबर तेरह, फ्यूज तार किससे के बने होते हैं? इसका उत्तर है सीसा और टीना के मिश्र धातु से फ्यूज के तार बने होते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, खाना को ज़्यादा पकाने पर कौन सा अम्ल नष्ट हो जाता है? इसका उत्तर है फॉलिक अम्ल नष्ट हो जाता है। प्रश्न नंबर पंद्रह, दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इसका उत्तर है लैक्टिक अम्ल दूध में पाया जाता है। प्रश्न नंबर सोलह, ग्वाइटर रोग का क्या कारण है? इसका उत्तर है शरीर में आयोडीन की कमी होने से ग्वाइटर नामक रोग हो जाता है। प्रश्न नंबर सत्रह, एपीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? इसका उत्तर है मधुमक्खी पालन। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर अठारह, सेरीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? इसका उत्तर है रेशम उत्पादन से सेरीकल्चर का संबंध है। प्रश्न नंबर उन्नीस, प्रोटीन का पाचन किस क्षेत्र से है? इसका उत्तर है छोटी आंत यानी आमाशय से है। प्रश्न नंबर बीस, हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? इसका उत्तर है आनुवंशिक हीमोफीलिया प्रकार का रोग है। प्रश्न नंबर इक्कीस, दूध का फटना, दूध से दही बनना किस क्रिया से होता है? इसका उत्तर है किण्वन क्रिया से दूध का फटना और दूध से दही बनना होता है। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।